हेलो फ्रेंड्स, आज मैं अपने kitchen में लेके आई हूँ लौकी की कोफ्ते की रेसिपी, जो बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होने वाला है और बहुत ही आसानी से इसे बनाकर तैयार करने वाले हैं। अगर आपके घर में कोई लौकी की सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करता या आपके बच्चों को लौकी की सब्ज़ी खाना नहीं पसंद है तो एक बार इस तरह से लौकी की कोफ्ते की रेसिपी बनाइए और उनके साथ शेयर करिए। यकीन मानिए वो बार बार खाने के लिए जिद करेंगे। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. सबसे पहले आप यहाँ पर देख रहे हैं मैंने एक ले ली है लौकी। लौकी एकदम सॉफ्ट है और एकदम फ्रेश है। ये एक केजी की लौकी है। तो सबसे पहले इसके हम दो टुकड़े कर लेंगे क्योंकि ये बड़े साइज़ का है तो इसको छीलने में और इसको कद्दूकस करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी, तो इसलिए मैंने इसके दो टुकड़े कर लिए हैं। सबसे पहले हम इसके छिलके उतार लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको दो टुकड़े करके इसके छिलके उतार लिए हैं और इसको अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। तो आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी जो भी वीडियो है इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो यहाँ पर मैंने लौकी को अच्छी तरह से वॉश कर लिया। अब इसको हम ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे मैंने इसको ग्रेट किया है। आप किसी भी मतलब मोटे वाले या पतले वाले ग्रेटर से इसको ग्रेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें हमें जो है ना पहले पूरी लौकियों को कद्दूकस कर लेना है। तो यहाँ पर मैं काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में कद्दूकस कर रही हूँ सब्जी बनाने के लिए। तो ये आधा टुकड़ा ही काफ़ी है, लेकिन हमें मेरे घर में क्या होता है ज़्यादातर ना, जब मैं लौकी को कोफ्ते बनाती हूँ तो आधे तो लौकी के कोफ्ते ऐसे ही खप जाते हैं, मतलब पकौड़े की तरह। तो इसलिए मैं काफ़ी क्वांटिटी में बना रही हूँ। तो यहाँ पर हमने सारे कद्दूकस कर लिए हैं लौकी को। ये देखिए इसमें ज़रा सा भी बीज नहीं है और एकदम सॉफ्ट लौकी है। तो अब हमें इसे क्या करना है ना, इसे हम इस तरह से निचोड़ के इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है उसको निकाल लेना है। लौकी सॉफ्ट है तो इसमें काफ़ी क्वांटिटी में पानी है, इसलिए हम इसको हाथों से इस तरह से दबा दबा के इसमें से सारा पानी निकाल लेंगे। नहीं तो क्या होगा ना, ये काफ़ी जब हम इसके कोफ्ते बनाएंगे इसमें बेसन ऐड करेंगे ना तो एकदम गीला हो जाएगा और बेसन की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाएगी। इसलिए हमें इसको हाथों से निचोड़ के इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है ना उसे हमें निकाल लेना है। तो एक किलो की लौकी में मैंने यहाँ पर एक गिलास के करीब इसमें से निचोड़ के पानी निकाल लिया है। लौकी सॉफ्ट है तो इसलिए इसमें पानी ज़्यादा है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए इतना पानी निकला है। इस पानी को हमें फेंकना नहीं, इसे हम रख देंगे साइड में। या तो आप इसे आटा गूंथने के काम में ला सकते हैं या तो फिर इसको सब्जी के ग्रेवी में डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी के करीब इसमें डाल दिया है बेसन। बेसन डालने के बाद मैंने पाँच छः हरी मिर्च, चार पाँच कलियाँ लहसुन की, एक टुकड़ा अदरक को इस तरह से मिक्सर जार में दरदरा सा पीस लिया है। इसे डालने के बाद आधा चम्मच मैंने अजवाइन लिया है, इसको हाथों पे क्रश करके इसमें डालेंगे। अजवाइन डालने के बाद मैंने आधा चम्मच से भी कम यहाँ पर डाल दिया हल्दी पाउडर और यहाँ पर आधा चम्मच ही मैंने डाल दिया है नमक। नमक थोड़ा हल्का ही डालेंगे यहाँ पर। अगर आप चाहें तो यहाँ पर अपने पसंद के मसाले ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम क्योंकि सब्जी बनाएंगे ना तो उसमें भी मसाले ऐड करेंगे, इसलिए हमने कोफ्ते में मसाले नहीं ऐड किए। अब सारी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको यहाँ पर लौकी ज़्यादा गीला दिख रहा है तो आप यहाँ पर एक से दो चम्मच बेसन और ऐड कर लीजिए। लेकिन यहाँ पर क्या है ना, पूरी कोशिश करना है कि इसमें कम से कम बेसन यूज करें, नहीं तो क्या होगा कि पूरी सब्जी में lauki ke kofte का तो टेस्ट आएगा ही नहीं, सिर्फ बेसन का ही टेस्ट आएगा। इसलिए आप पूरी कोशिश करिए कि कम से कम बेसन में इसको मिक्स करिए। तो यहाँ पर हमने इसको बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। ये देखिए, अब इसे मैं रख दूँगी दो मिनट के लिए साइड में। तब तक मैं यहाँ पर पेस्ट बना लूँगी लहसुन, प्याज, अदरक के। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे मैंने चार से पाँच जो है मीडियम साइज़ के प्याज ले रखे हैं। प्याज ना तो बड़े हैं ना तो छोटे हैं, इसलिए मैंने चार से पाँच ले रखा है। अगर बड़े साइज़ के प्याज आपके पास है तो आप दो ही लीजिए। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन प्याज डाल दिया, लहसुन की कलियाँ डाल दी, एक इंच अदरक और एक टमाटर कट करके इस तरह से मिक्सर जार में डाल के इसका पेस्ट बना लेंगे। अगर आप चाहे तो टमाटर का पेस्ट अलग से भी बना सकते हैं, मैंने साथ में ही बना लिया है। तो यहाँ पर मैंने इसको ये देखिए पेस्ट बना के रेडी कर लिया। अब इसे हम रख देंगे साइड में। अब हमें चलना है गैस की तरफ। यहाँ पर मैंने गैस पे एक पैन में रख दिया है ऑयल। ऑयल बहुत ही अच्छी तरह से गर्म हो गया। अब इस तरह से ये देखिए, ये जो हमने मिक्स बना के तैयार किया है ना, उसे इस तरह से हम जिस तरह से टिक्की होता है ना उस तरह से हाथों पे फैलाएंगे और इसको इसको जो है ऑयल में डाल देंगे। अगर आप चाहे तो यहाँ पर जिस तरह से पकौड़े तलते हैं ना उस तरह से भी यहाँ पर कोफ्ते बना सकते हैं, टिक्के शेप में भी बना सकते हैं, गोल शेप में भी बना सकते हैं। आपको जैसे इसको सर्व करना है या तो खाना है उस हिसाब से आप इसका शेप दे सकती हैं। मैंने यहाँ पर इसको टिक्की वाला शेप दिया है। तो यहाँ पर जब इसमें हम डालेंगे और ये नीचे से थोड़ा ब्राउन हो जाएगा तो हमें क्या करना है ना, इसको पलट के दूसरे साइड से भी पका लेना है। इसमें बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाता है। अगर आपको इसे खाना है तो इसको आप थोड़ा सा और क्रिस्पी कर लीजिए तो खाने में के काम में भी आ जाएगा। ज़्यादातर तो देखा जाए तो लौकी के पकौड़े जो है ना बहुत ही टेस्टी बनता है, तो इसलिए तो मैं तो ज़्यादा क्वांटिटी में बनाती हूँ कोफ्ते, ताकि आधे जो है कोफ्ते हम लोग ऐसे ही खा लेते हैं और बाकी के कोफ्तों की हमारे यहाँ सब्जी बन जाती है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। तो अब इसे हमें क्या करना है, जब ये ब्राउन हो जाएगा, ज़्यादा ब्राउन भी नहीं करना इसे, क्योंकि हमें सब्जी में डालना है। ज़्यादा ब्राउन करेंगे तो ये ऊपर से जो है ना थोड़ा सा कड़ा सा हो जाएगा, तो इसमें जब हम ग्रेवी में डालेंगे तो अंदर तक ग्रेवी नहीं जाएगा। अब इसी तरह से हम सारे जो है मिक्स को ऑयल में डालेंगे और फ्राई करके रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे जो है कोफ्ते बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब हमें क्या करना है ना, इसे जब हम निकाल लेंगे, यहाँ पर आप देखिए सारे कोफ्ते हमारे फ्राई हो गए हैं। तो अब इसे हम रख देंगे साइड में और गैस पे रखना है हमें एक दूसरी कढ़ाई। यहाँ पर कढ़ाई रखने के बाद मैंने इसमें डाल दिया सरसों का तेल। तेल जैसे ही गर्म होगा इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच जीरा।
जीरा जब चिटकने लगेगा तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है दो तेज़पत्ता। इसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे एक बारीक कटी हुई प्याज और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिया है आधा चम्मच के करीब हींग। हम कोफ्ते की सब्ज़ी बना रहे हैं, उसमें बेसन है, इसलिए इसमें हींग डालना ज़रूरी है। हींग डालने के बाद इसको मिक्स करेंगे और इसे हम चला चला कर हम भूनेंगे तब तक जब तक कि इसका जो है ना प्याज का कलर इस तरह से चेंज ना हो जाए, मतलब कि ब्राउन ना हो जाए। जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाएगा, इसमें हम लहसुन, अदरक और टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट डालने के बाद इसको हम अच्छी तरह से यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हमें क्या करना है ना, दो से तीन मिनट के लिए इसे भून लेना है ताकि लहसुन प्याज का कच्चापन निकल जाए। तो इसे मैं कवर करके दो से तीन मिनट के लिए भून लूँगी। दो से तीन मिनट बाद हम कवर को हटाएँगे और इसे एक बार वापस से हम इसको मिक्स करेंगे। अब मिक्स करने के बाद अब यहाँ पर हमें क्या करना है ना, मसाले ऐड करने हैं। तो चलिए इसमें अब हम मसाले भी डाल देते हैं। इसको हम पहले जब भून लेते हैं ना तो इसका कच्चापन थोड़ा सा निकल जाता है। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच से भी कम डाल दिया हल्दी पाउडर, एक बड़े चम्मच डाला है धनिया पाउडर, टेस्ट के हिसाब से डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा ऐड करेंगे पानी, जो लौकी वाला पानी था ना वही पानी मैंने यहाँ पर ऐड किया। थोड़ा सा पानी डालेंगे, मसालों को मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मसाला थोड़ा सूखा दिख रहा है तो मैं यहाँ पर क्या करूँगी ना, थोड़ा सा और पानी डाल दूँगी। तो मैंने यहाँ पर पूरे जितने लौकी के जूस निकले थे ना, मैंने उसे हम यहाँ पर डाल दिया है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब हमें मसालों को यहाँ पर पाँच से छः मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे खूब अच्छी तरह से भूनना है। हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है, नहीं तो मसाले जल जाएँगे। तो इसे हम कवर करके बीच बीच में हम मसालों को चलाते रहेंगे, नहीं तो मसाले जो है ना कढ़ाई में नीचे से जल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जैसे जैसे मसाला भुनेगा मसाले का कलर चेंज होता जाएगा और मसालों में से ऑयल अलग होने लगेगा। मैंने मसालों को बीच बीच में चला दिया है। तो लास्ट में आप यहाँ पर देखेंगे जब हमने मसालों को चलाया है, ये पाँच मिनट हो गया है मसालों को भुनते हुए। आप देख रहे होंगे कि मसाले के ऊपर तेल आ गया है और मसाला हमारा बहुत अच्छी तरह से भुन गया है। इसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। तो अब यहाँ पर हमें क्या करना है, ऐड कर देना है पानी। तो आपको ग्रेवी जैसा रखना है उस हिसाब से यहाँ पर पानी डाल दीजिए। मैंने यहाँ पर पूरे दो गिलास पानी डाल रखा है। पानी डालने के बाद एक बार इसको मिक्स कर देंगे और यहीं पर हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद इसे हम कवर करके बॉईल होने तक पकाएँगे। जब ये बॉईल होने लगेगा ना, तब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमने यहाँ पर कोफ्ते बना के रखे हैं ना, उसे हमें इसमें डाल देना है। तो यहाँ पर हम कढ़ाई में चारों तरफ एक ही जगह कोफ्ते नहीं डालेंगे, चारों तरफ डालेंगे ताकि सारे कोफ्ते अच्छी तरह से ग्रेवी में डूब जाएं। यहाँ पर मैंने सारे कोफ्ते डाल दिया है। अब इसे हमें मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है।
अब इसे हम क्या करेंगे ना, वापस से कवर कर देंगे और तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रख देंगे ताकि कोफ्तों के अंदर तक जो है ना ग्रेवी चला जाए और कोफ्ते भी सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर मैंने इसको पूरे चार मिनट के करीब तक पका लिया है। ग्रेवी भी पहले से ठीक हो गया है और कोफ्ते देखिए काफ़ी खिले खिले से हो गए हैं। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, गैस को बंद कर देना है। गैस बंद करने के बाद अब अब इसके ऊपर से हम थोड़ी सी डाल देंगे बारीक कटी हुई धनिया। तो यहाँ पर हमने लौकी के कोफ्ते बनाकर तैयार कर लिया है। बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी है, बहुत ही कम चीज़ों में बनके तैयार भी हो गया है। तो चलिए इस रेसिपी को हम सर्व भी कर लेते हैं। सुपर डुपर टेस्टी हमारे लौकी के कोफ्ते बनके तैयार हो गए हैं। आपके घर में अगर लौकी की सब्ज़ी कोई खाना नहीं पसंद करता है, अगर आपके बच्चे नहीं खाना पसंद करते हैं तो आप इस तरह से लौकी की सब्ज़ी बनाइए, उन्हें पता ही नहीं चलने वाला है कि ये लौकी की सब्ज़ी है। तो अगर आपको ये मेरी लौकी के कोफ्ते की रेसिपी ज़रा सी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और हाँ, रेसिपी को आप अपने फैमिली मेम्बर्स, फ्रेंड्स ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। अगर रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना एक्सपीरियंस भी हमारे साथ ज़रूर शेयर करें कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है। रेसिपी अगर ज़रा सी भी पसंद आई हो तो एक लाइक तो बनता ही है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को ढेर सारा thank you.